आज के इस वीडियो में हम अपने sara akash के पहले अध्याय के जो सांतवा चैप्टर था उसका जो बाकी का पार्ट था उसको हम इस वीडियो में कंटिन्यू करने वाले हैं। सो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप अपना बुक अपने पास रख लीजिए क्योंकि हम इसका लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन आज करने वाले हैं। हाँ, शुरू में जब तक सिर झुकाए रही तब तक किसी ने इस बात पर ध्यान नहीं दिया। अब धीरे धीरे एक चीज़ लोगों के सामने स्पष्ट होने लगी कि प्रभा पर्दा नहीं करती। बाबूजी यूं तो हमेशा ही खांस कर भीतर आते थे, एकाध बार प्रभा को मुंह उधारे देखा तो समझे शायद उसे उनके आने का पता नहीं लगा, मगर जैसे ही उनकी समझ में आया कि प्रभा केवल घूम जाती है, पर्दा नहीं करती, तो उन्होंने जाने किस बात पर अम्मा से कहा था, फिर बेटी और बहू में फ़र्क ही क्या रह गया। बेटी भी मुंह खोले बाल बखेड़े घूमती है और बहू को भी चिंता नहीं है कि पल्ला किधर जा रहा है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि पहले जो है लोगों की नज़र उतनी नहीं गई इन सब चीज़ों पर, लेकिन फिर लोगों ने ये नोटिस किया कि जो प्रभा है वह पर्दा नहीं करती है। पर्दा नहीं करती है क्या मतलब है, गांव में क्या होता है कि जितने भी बहुएं होती हैं वह अपने से ज्येष्ठ पुरुष या फिर कोई भी जो कि उनके अनजान आदमी होता है उनके सामने वह पर्दा करके रखती है, उनके सामने वह अपना मुंह ढक कर रखती है, उनके सामने वह घूंघट ओढ़ के रखती है। तो गांव में सभी जगहों पर यह होता है लगभग में, आजकल तो बहुत कम हो गया लेकिन ये पहले ये बहुत होता था। तो उसी पर <clears throat> यहाँ पर कहते हुए समर ने कहा है कि पहले तो किसी ने नोटिस नहीं किया, लेकिन धीरे-धीरे सबको यह बात मालूम चल गई कि प्रभा जो है वह पर्दा नहीं करती है, वह अपना मुंह खोल के घूमती है। एक आध बार बाबूजी जब अंदर आते थे तो वह बिना खांसे ही आ जाते थे, फिर भी उनको देखे ही प्रभा जो है वह वैसे ही खड़ी रहती थी। तो बाबूजी को लगता था कि शायद इसने मुझे नहीं देखा है इसलिए यह अपना माथा खोल के बैठी है, लेकिन जब वह अपनी मौजूदगी वहाँ पे प्रकट कर दिया करते थे और उसके बाद भी सिर्फ प्रभा जो है वह सिर्फ मुंह फेरती थी, पल्ला नहीं डालती थी, तो फिर बाबूजी इससे थोड़े से दुखी हो जाया करते थे और वह जाके अम्मा से कहते थे कि फिर बहू और बेटी में क्या फ़र्क रह जाएगा, बेटी भी है जो कि मुंह खोल के घूमती है और बहू भी मुंह खोल के घूमती है। इसका मतलब ये है कि जब बाबूजी को यह पता चला कि प्रभा जो है वह पर्दा नहीं करती है तो वो थोड़े से दुखी हुए और उन्होंने अम्मा से कहा कि तुम थोड़ा उसको बोलो कि वह पर्दा करे, क्योंकि गांव में तो यह संस्कार होता है। भाभी ने ताने कसे तो कसे, अम्मा ने भी माले के दाने गिनना छोड़कर झुंझला झुंझला कर कहा, बहू तुम्हारे यहाँ पर्दा का कायदा नहीं है तो ना सही, लेकिन इस घर की रीत तो रखो। अरे तुम हमसे ना करो तो मत करो, लेकिन बड़ों से तो कुछ हया शर्म होनी चाहिए। ऐसा भी क्या अंधेर, ना हमने देखा ना सुना। सारी बिरादरी में चर्चा है, जो देखे है सो हमारे करम में थूके। अब दस्टोन पर दुनिया जहान के लोग आएंगे, क्या कहेंगे जाकर, भाई तुम्हारे यहाँ नंगे नाचे तो हमें क्या है। भैया ने एक आध बार मुझे भी डांटा, क्यों रे समर, तू बहू को रोकता नहीं है? देख अम्मा बाबूजी सभी इसका बुरा मानते हैं, कम से कम जब तक ये लोग हैं इनकी मान मर्यादा तो रखनी ही चाहिए। यूँ हम भी नहीं कहते कि पर्दा करना कोई बहुत अच्छी चीज़ है, मगर घर में चलता आया है और तेरी बहू तो समझ में ही नहीं आता किस चीज़ की बनी है कि सुनती ही नहीं। अम्मा इतनी डांटती फटकारती है लेकिन ध्यान ही नहीं देती कि कौन भौंक रहा है। तो पहले तो बाबूजी दुखी थे इस बात पर, लेकिन जब यह बात बाकियों को मालूम चली तो भाभी और अम्मा ने भी मिलके जो है उसके ऊपर ताना खसा। अम्मा ने कहा कि बहू तुम्हारे यहाँ भल हो सकता है कि वो लोग जो है पर्दा नहीं करते हैं, हमें उससे कोई ऐतराज़ नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ तो पर्दा का रीति रिवाज है, तो उसे तो कम से कम तुम मान के चलो। फिर समर का भैया जो है वह भी उससे कहते हैं कि तू अपनी पत्नी को क्यों नहीं समझाता है कि वह क्यों नहीं घर में पर्दा करके रखती है। यूँ तो हम भी कहते हैं कि पर्दा कोई अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन फिर भी क्योंकि हमारे घर में होते आया है तो इसको होते रहना चाहिए। तो तू अपनी बहू को समझा, जब तक अम्मा बाबूजी हैं तब तक तो कम से कम उसको यह करना ही चाहिए। और ए, एक बात बता कि तेरी पत्नी आखिरकार बनी किस चीज़ की है, वह किसी की सुनती ही नहीं है। सब उसे इतना समझाते हैं, इतना डांटते हैं, इतना फटकारते हैं, लेकिन तब भी उसके ऊपर कोई असर नहीं पड़ता। यह बात सच भी थी। उसने कहा कुछ भी नहीं, लेकिन कभी इतने डांटने कहने के बावजूद पर्दा नहीं किया। वह जैसे इस बात को सुनती ही नहीं थी। अम्मा इस बात से और भी झुंझलाती कि उनके कहने पर कुछ तो प्रतिक्रिया दिखाए, लेकिन वह इस विषय पर जैसे एकदम पत्थर की हो जाती। और अम्मा थी कि हर बार कहती, बहू ऐसी भी बेहयाई किस काम की, माथे पर पल्ला ले लेने में तुम्हारा क्या जाता है, आज तक इस घर में घूंघट ठोड़ी के ऊपर आया ही नहीं। जब समर के भाई उसको कहते हैं कि तू बहू को क्यों नहीं बोलता पर्दा करने के लिए, तो समर सोचता है कि यह बात ठीक भी तो है, प्रभा सच में पर्दा नहीं करती है और उसे चाहे कोई कितना ही डांट ले, कुछ भी कह ले, वह उसके ऊपर कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दिखाती है।
और यही कारण है कि अम्मा उससे बहुत टाइम गुस्सा जाती है। सैद्धांतिक रूप से मैं पर्दे के खिलाफ हूँ। इतिहास का विद्यार्थी होने के नाते इस सब का कारण जानता हूँ कि मुसलमानों के आने के समय से ही इस पर्दे का जोर बढ़ा है, लेकिन जब उसे व्यवहार में देखा तो धक्का लगा। प्रभा अम्मा बाबूजी सबके सामने मुंह खोले चली आ रही है। यह दृश्य अपने आप में बड़ा अजब और नया नया था। तो समर जो है वह पर्दा को ज़्यादा सपोर्ट नहीं करता था, वह भी पर्दा के खिलाफ ही था, लेकिन जब अपने घर की बात आती है तो हर कोई बदल जाता है। तो यहाँ भी समर का यही कहना था कि भले ही प्रभा बाहर में पर्दा करके ना रखे, लेकिन घर में तो उसे कम से कम पर्दा करके रखना ही चाहिए, क्योंकि जब अम्मा बाबूजी के बीच में वह बिना पर्दा किए मुंह खोल के आती है तो यह दृश्य बहुत ही अजीब लगता है। आखिर सास ससुर और बड़ों के प्रति आदर प्रकट करने का और कोई तरीका हो? माना कि तुम सिर झुकाकर चलती हो, लेकिन केवल आंखें झुकाने और सिर नीचा करने से ही तो आदर नहीं होता। मगर मैं उससे कहूँ तो कैसे कहूँ? दो एक बार मुन्नी से जोर से कहा भी, मुन्नी तेरी या भाभी बड़ी बदतमीज है, किसी ने आदर शिष्टाचार नहीं सिखाया। लेकिन उसने इस कान सुनकर उस कान से निकाल दिया। घर में काफ़ी हो हल्ला हो चुकने के बाद इस ओर से लोगों को समझौते का भाव धारण करना पड़ा। बस अब तो तभी ध्यान आता है जब कोई नया आदमी आया हो। उस समय अम्मा कोशिश करती कि प्रभा इधर उधर ही रहे, क्योंकि उसके सामने कुछ कह भी नहीं सकती। तो समर जो है वह भी प्रभा को बोलना चाहता था कि घर में पर्दा करके रखो, क्योंकि भले ही वह पर्दा के खिलाफ हो, लेकिन वह भी चाहता था कि उसकी पत्नी जो है वह घर में पर्दा करके रखे, लेकिन वह उससे कह नहीं पाता था। तो उसने मुन्नी के द्वारा यह मैसेज पहुंचाने का कोशिश किया कि मुन्नी या भाभी तेरी बहुत बदतमीज़ है, इसको क्या किसी ने कोई मैनर्स या फिर कोई शिष्टाचार नहीं सिखाया है? तो उसी पर मुन्नी कुछ भी प्रतिक्रिया नहीं देती है और इस कान से सुनकर उस कान से निकाल देती है। मतलब मुन्नी भी जो है वह प्रभा को इस बात में सपोर्ट करती थी। और जब घर में काफ़ी इसको लेके हो हल्ला हुआ, तब अंत में जाके सब लोग इस बात पर मान गए कि भले ही तुम पर्दा ना दो, हमें उससे अब कोई ऐतराज़ नहीं है, लेकिन जब कोई नया घर में आएगा तो पर्दा देना होगा। तो वही यहाँ पे हो गया था कि अब तो सभी ध्यान आता है जब कोई नया आदमी आया हो, मतलब जब कोई नया आदमी घर में आता है तभी ध्यान आता है कि प्रभा ने पर्दा नहीं किया है। और उस समय जो है अम्मा प्रभा को दूर रखती है, क्योंकि उसके सामने वह कुछ कह भी तो नहीं सकती है, क्योंकि प्रभा पर्दा नहीं करती थी और किसी नए के सामने अगर वह पर्दा नहीं करती है तो वह ठीक नहीं होगा, इसी और अम्मा कुछ कह भी नहीं सकती थी, इसीलिए प्रभा को दूर रखने का ही ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश किया जाता था। पहले कुछ दिनों तो सभी प्रभा के इतने काम का एक साथ संभाल लेने पर चकित थे, लेकिन अब उसके काम में भी मीन मेख निकालनी शुरू हो गई थी। मुन्नी भी अपनेपन से कह देती, भाभी इतना घी मत लगाओ, बाद में फिर कमी पड़ेगी। इस नए प्राणी के आने से घर का आर्थिक ढांचा और भी अधिक चरमराने लगा था। तो अब जो है लोग उसके खाने और काम करने में भी खामियां निकालने लगे थे। पहले प्रभा जो है वो बहुत सारा काम खुद अकेले कर लेती थी बिना थके, तो इस पर सभी हैरान रहते थे कि ये इतना काम आखिरकार अकेले कर कैसे लेती है, और सभी उससे काफ़ी खुश रहते थे। लेकिन अभी जो है उसमें भी लोग ताने निकालने लगे हैं, उसमें भी लोग जो है कमियां निकालना शुरू कर चुके हैं। कभी कभार तो मुन्नी भी कह देती है कि भाभी इतनी घी मत लगाओ, यह भी बाद में चल के कम हो जाएगा। इस नए प्राणी के आने से घर का आर्थिक ढांचा और भी अधिक चरमराने लगा था और प्रभा के आने से यह जो घर का ढांचा था यह अधिक चरमराने लगा था। इसका मतलब यह है कि प्रभा के आने से घर में जो खर्चा था वह इंक्रीज हो गया था। सिर पर हाथ फेरते हुए बाबूजी अक्सर अम्मा की चारपाई के पास टहला करते, धीरज की माँ बड़ा खर्च होने लगा है, बेचारा धीरज भी क्या करे, करते करते तो मरा जाता है, उसका कसूर भी क्या, कुनबा छोटा है, अब तो जैसे तैसे समर इंटर इंटर पास करके कहीं लग लगा जाए तो बेचारे को सांस आए। तो जब बाबूजी यह सब देखते तो वह भी चिंता के मारे अम्मा से बात करते हुए कहते कि धीरज की माँ अब खर्चा बहुत ज़्यादा होने लगा है और यह जो धीरज है यह भी कितना संभाले, यह भी तो करते करते अब थक गया है, अब अगर समर ही इंटर पास करके कुछ करे तो हो सकता है। उसे देखकर मेरा तो कलेजा मुंह को आता है, चिंता और काम के मारे सूख सूख कर पिंजर रह गया है, ना बोलता है ना कहीं यार दोस्तों में आता जाता है, और आखिर शरीर भी कहाँ तक साथ दे, खेलने खाने के दिन तो सब सूखे चले जा रहे हैं। क्या ज़माना आ गया है, सोचा था कभी। इस कमबख्त मुन्नी की अलग आफत है छाती पर, अब इसको जाना तो है ही। फिर बाबूजी कहते हैं कि समर की भी मुझे चिंता रहती है, वह भी अब ठीक से व्यवहार नहीं करता, वह भी अब दुखी रहता है, वह भी अब दोस्तों के बीच में नहीं जाता है, उसके अभी खेलने कूदने के दिन हैं लेकिन वह भी सूखे चले जा रहे हैं। क्या किसी ने सोचा था कि ऐसा समय भी कभी आ सकता है। और यह जो मुन्नी है यह एक अलग आफत है। बिरादरी के बड़े लोगों से कुछ कह कहा कर कराया तो है, थोड़ी उम्मीद भी लगती है, लेकिन लोगों के मुंह तो ऐसे फैले हैं कि सीधे सीधे कोई बात ही नहीं करता। हर आदमी बदले में कुछ पहले चाहता है। प्रभा को देखकर खुद ही दूसरी ओर मुड़ जाते और भरे गले से कहते, बहू जरा हाथ साध कर काम किया कर।
बेटा, इस घर में बोरियों में रुपया भरा पड़ा रहता था, चार चार कनस्तर घी उठता था, लेकिन अब क्या रह गया है। तो यहाँ पर मुन्नी के दूसरे शादी की बात चल रही थी जो कि उसके बाबूजी करवा रहे थे। वह एक दो जगह बात तो करते थे, लेकिन सब जगह सबसे पहले दहेज ही मांगने लग जाया करते थे, इसलिए उसकी शादी भी कहीं पे नहीं हो पा रही थी। फिर जब प्रभा उन, उनके सामने से गुजरती तो वह खुद मुंह फेर लेते थे और प्रभा को समझाते थे कि बहू थोड़ा ठीक से काम किया कर, इस घर में पहले बहुत रईसी थी, बहुत घी सब उठता था, चार चार कनस्तर घी उठता था, लेकिन अब कुछ भी नहीं रह गया है। और इस छिल पौं के बावजूद मेरे सारे काम निर्बाध रूप से चलते रहे। मैं कॉलेज या थोड़ी देर के लिए कहीं भी बाहर जाता तो आकर देखता कि मेरी कोठरी एकदम साफ कर दी गई है, सारी बिखरी चीज़ें करीने से लगी है और लालटेन चमचमा रही है। यह सब देखकर कहीं भीतर हल्का सा दर्द होता, मगर मैं उसे पढ़ाई की थकान समझ लेता। और इन्हीं सब हल्ले गुल्ले, इन्हीं सब परेशानियों के बीच में समर का जीवन जो है वो वैसे ही चलता जाता। वह जब कॉलेज से थोड़ी देर करके आता तो वह देखता कि उसका घर जो है वह पूरा एकदम साफ है, सारी बिखरी हुई सामानों को ठीक जगह पर रख दिया गया है। और यही सब सोचकर समर को थोड़ा सा दर्द भी होता था कि वह क्यों प्रभा के ऊपर में इतना दुख दे रहा है, लेकिन वह उसे अपने पढ़ाई का थकान समझकर टाल दिया करता था। कभी-कभी मैं खुद अपने ऊपर झुंझला उठता, क्या यह रात दिन प्रभा प्रभा कैसे खाती है, कहाँ रहती है, कैसे काम करती है, कहीं ज़रा सा भी आराम तो नहीं करती। अच्छे खासे दाल साग में मौके बेमौके नमक मिर्च ज़्यादा कम बताता रहता हूँ। ज़रूरत गैर ज़रूरत अम्मा मुन्नी या भाभी से उसे सुना सुना कर तानेबाजी की बातें कहता हूँ, कटु कटाक्ष करता हूँ। मतलब किसी न किसी रूप में अपना ध्यान उसी ओर लगाए रहता हूँ, मानो कोई और काम ही मेरे लिए दुनिया में नहीं बचा है। अरे भाई मुझे पढ़ना है, इतना मन उसमें क्यों नहीं लगाता। तो फिर समर कहता है कि मैं क्यों हमेशा उसी में रहता हूँ कि उसने क्या खाया, उसने कब क्या किया, वह कैसे सोती है, कैसे काम करती है। हमेशा अम्मा या मुन्नी के द्वारा उसका बुराई करता रहता हूँ, उसके साथ कटु कटाक्ष करता रहता हूँ। मैं इन सब में इतना ध्यान क्यों लगाता हूँ, मैं इतना ध्यान अपनी पढ़ाई में क्यों नहीं लगाता। अगर इस बार फेल हो गए तो दुनिया भर की बदनामी मिलेगी, सो तो मिलेगी ही, आगे के सारे रास्ते बंद हो जाएंगे। जब मुझे उसकी तरफ ध्यान ही नहीं देना तो लगातार उसे ही लेकर उधेड़ बुन करते रहने का आखिर मतलब क्या है। जैसे हर समय उसके कार्यक्रम का लेखा जोखा रखना मेरा स्वभाव बन गया है। मुझे उसे इतना महत्व देने की ज़रूरत ही क्या है। घर में बहुत से कुत्ते बिल्ली हैं, समझ लूँ कि एक वह भी है। मैं अनेक बार निश्चय करता कि उसके बारे में कम से कम सोचूंगा, लेकिन किसी न किसी चीज़ के पीछे पीछे ख्याल उसी के पास जा पहुंचता। जैसे ही पाता कि गंदी बनियान अपने आप धुल गई थी और उसे बाहर की रस्सी पर सूखते संध्या को देख गया था, लौटकर देखता हूँ कि तह की हुई करीने से रखी है, बस पढ़ना लिखना अलग और अब प्रभा की बातें सोच रहे हैं। तो समर यह कहता है कि जब मुझे प्रभा से कोई मतलब ही नहीं रखना है तो मैं उसके बारे में इतना सोच क्यों रहा हूँ। लेकिन समर यह भी नहीं समझ पा रहा था कि वह आखिरकार सोच इतना क्यों रहा है उसके बारे में। समर कहता है कि घर में तो इतने कुत्ते बिल्ली हैं, मैं यही समझ लेता हूँ कि एक में से वह भी है। वह बार बार निश्चय करता है कि वह किसी भी तरीके से अपना पथ भ्रष्ट नहीं होगा, लेकिन वह बार बार उसी पथ पर चला जाता है जिस पथ पर उसे नहीं जाना है। वह जब भी आता और देखता है कि उसका जो सामान है वह ठीक से रखा हुआ है, उसके कपड़े जो हैं वह साफ करके रखे हुए हैं, तो वह जो है फिर से प्रभा के बारे में सोचने लग जाया करता था। तो यही यहाँ पे हम देख रहे हैं कि समर भले ही बाहर से अपने आप को कठोर जरूर दिखाता था, लेकिन उसके अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं एक अच्छा समर था ही था। और वही कारण था कि जब भी वह प्रभा या फिर किसी को भी अच्छे से काम करते हुए देखता था तो उसे उसके लिए काफ़ी बुरा लगता था। और यही कारण था कि भले ही वह प्रभा से बातचीत ना करे, लेकिन बातचीत ना करके भी जब भी वह प्रभा को देखता कि प्रभा उसके लिए कोई अच्छा काम कर रही है तो उसे उसके लिए खराब लगता था कि वह उसे इतना परेशान आखिरकार क्यों कर रहा है। अब एक और परिवर्तन दिखाई दे रहा था। पहले जब भी कोई नया और मुश्किल काम प्रभा के ऊपर आकर पड़ता तो यह सोचकर मुझे बड़ा हार्दिक संतोष होता था कि चलो उसे कष्ट मिलेगा। मैं उत्सुकता से राह जोहता कि देखें इसकी क्या प्रतिक्रिया होती है। अंतर मन में कहीं यह भी रहता कि देखा जाए इन अत्याचारों से परेशान होकर वह किस समय और कहाँ रहती है, उसे उस समय पकड़कर शर्मिंदा करने की ताक में भी रहता। जब रात को या सुबह ठंड के मारे शरीर में रोंगटे खड़े हो जाती तो ख्याल आता इस समय प्रभा जी को कैसा लग रहा होगा, बैठी बैठी बर्तन साफ कर रही होंगी या चौका धो रही होंगी। लेकिन इधर जब बिना प्रतिवाद या प्रतिक्रिया दिखाए वह सभी कामों को स्वाभाविकता से स्वीकार करती चली गई तो परिणाम के प्रति मेरी सारी उत्सुकता धीरे धीरे मरने लगी और उसी पल तृप्ति के स्थान पर एक विचित्र बेचैनी और विक्षोभ मन के भीतर मंडराने लगे, जैसे एक हथियार व्यर्थ जाने पर प्रश्न उठे कि अब क्या हो, अब आगे क्या किया जाए, आखिर यों हार तो नहीं ही माननी। तो समर ये कहता है कि अब उसके अंदर में एक परिवर्तन था जो कि आ चुका था। पहले जब भी वह प्रभा को ज़्यादा काम करते हुए देखता था या फिर उसे यह मालूम चलता था कि प्रभा जो है वह बहुत मेहनत कर रही है, तो उसे संतोष होता था कि प्रभा को अब थोड़ा सा कष्ट होगा जिससे उसे अच्छा लगेगा। लेकिन अब जब वह यह सब सोचता था तो उसे थोड़ा तो उसे खराब लगता था, क्योंकि जैसा कि हमने कहा कि उसके अंदर में एक अच्छा इंसान था ही था जिसको किसी के भी द्वारा व्यर्थ का काम करने पर खराब लगता था। जब भी वह रात को या फिर सुबह को ठंड कपाने वाला में सोता और उसे उसके रोंगटे खड़े हो जाते, तब वो यही सोचता था कि इस ठंड में आखिरकार प्रभा कैसे बर्तन मांज रही होगी। खाना खाते समय कभी कभी भाई साहब भी कहते, अरे बहू कभी मिनट दो मिनट उसके पास भी जाकर बैठ जाया करो, अकेली का मन भी कैसे लगता होगा, कभी किसी चीज़ की ज़रूरत ही पड़ जाए। यह ठीक था कि प्रभा पर्दा नहीं करती थी, लेकिन वह भाई साहब या बाबूजी से बोलती बिल्कुल नहीं थी। चुपचाप सिर झुकाए काम करती रहती। दोपहर को वह नित्य भाभी के पास बैठती थी, इसलिए भाई साहब को बताने को उसके होंठ फड़क कर रह जाते। सहसा सिर उठाकर देखती, मानो कुछ कहना चाहती हो, फिर सिर झुका लेती। तो कभी कभी समर के भैया भी उससे कहते कि बहू तुम भी कभी जाकर समर के पास बैठ जाओ, उस अकेले का मन भी तो नहीं लगता होगा। और उसी समय समर यह भी कहता है कि भले ही प्रभा पर्दा नहीं करती थी, लेकिन वह अपने जेठ जी से और ससुर जी से बात भी नहीं करती थी। तो यह कम से कम एक शिष्टाचार तो था जो कि उसके अंदर में था कि भले ही वह पर्दा ना करती हो, लेकिन फिर भी वह किसी से बोलती तो नहीं थी। नामकरण संस्कार का दिन था। संध्या को आया तो देखा कि घर में खूब हल्ला गुल्ला मचा हुआ है। अम्मा बुरी तरह चिल्ला चिल्ला कर कह रही है, जब तक कुछ कहे नहीं तो सिर पर ही चढ़ी चली आती है। दुनिया का सारा काम तुम्हारे ही मन से तो होगा, हम तो कुछ हुए ही नहीं, हम तो सब इतने बड़े मूर्ख हैं, बस ज्ञान तो एक तू ही घुट्टी में पीकर आई है। सुबन साइत के दिन क्या करके धरा है, बोलो हमें पता भी नहीं, और वहाँ इतना सब हो भी लिया। तो भाभी के बेटी का नाम संस्कार का दिन था और उस दिन जब संध्या को समर वापस घर आया तो वह देखता है कि घर में जो है हल्ला गुल्ला मचा हुआ है, घर में जो है अम्मा बुरी तरीके से चिल्ला रही है और उसे समझ में नहीं आया कि यह चिल्लाना आखिरकार था तो किसकी वजह से था। सब सहमे से एक ओर खड़े थे। कोठरी में अपनी चारपाई पर पड़ी भाभी खूब फूट फूट कर रो रही थी। आग लगे ऐसी पढ़ाई में, पढ़ाई अपने लिए होगी कि दूसरे की जान के लिए होगी। हाय राम, पता नहीं अब क्या होने वाला है। मुन्नी एक ओर खड़ी चुपचाप देख रही थी। इतना तो समझ गया कि कोई गंभीर बात हो गई है। डरी सहमी सी एक ओर खड़ी प्रभा को देखते ही कहा जा सकता था कि अपराध इसी ने किया है। कुछ दृढ़ बनने का प्रयत्न करके उसने भर्राए गले से कहा, अम्मा जी मुझे पता होता तो मैं कभी नहीं करती, मैंने समझा कि कोई सादा मिट्टी का ढेला है। तो जब समर घर आता है और देखते कि घर में इतना जो है एक टेंशन से भरा माहौल है, तो उसे कुछ समझ में नहीं आता है कि क्या हो रहा है। और जब वो अम्मा को चिल्लाते हुए देखता है और भाभी को रोते हुए देखता है और मुन्नी को सहमे हुए खड़े एक साइड में देखता है, और जब देखता है कि प्रभा जो है वह डरी डरी सी खड़ी है और वह अपना जब पक्ष रख रही है तो वह समझ जाता है कि कुछ अनुचित तो जरूर हुआ है। तो जब प्रभा कहती है, अम्मा जी मुझे पता होता तो मैं कभी भी नहीं करती, मैंने समझा कि कोई सादा मिट्टी का ढेला है। तो इस पर अम्मा कहती है, सादा मिट्टी का ढेला तो है ही, अम्मा बिफर कर बोली, और हमारी पुरखा हमें जवाब दिए चली जा रही है। तूने समझा काहे को, तेरे तो हिये माथे की फूट गई थी ना, अंधी थी, दिखाई थोड़े ही दिया होगा कि उसमें कलवा बंधा था या नहीं। बात बात पर कहे चली जा रही है, जो एक भी बात बिना जवाब दिए छोड़ी हो। अच्छी सीख सिखाई है तेरे माँ बाप ने, भरे से जबान लड़ाने की। एक तो थोड़ा सा मुंह खोले डोलती फिरे, कोई आए कोई जाए, किसी की चिंता ही नहीं, और ऊपर से कैंची सी जबान चलावे। मेरी बेटी होती तो इतने जवाब पर दो जबान खींचकर जिंदा गाड़ देती। अम्मा की तेजी बेहद बढ़ गई, यहाँ तक कि जवाब देने की बात कहने के साथ ही उन्होंने अपने को अपमानित भी महसूस कर लिया और फौरन ही रोने लगी। तो अब यहाँ पर हुआ क्या था ये मैं बताता हूँ। उस दिन क्या हुआ था कि घर में पूजा हुआ था नाम संस्कार के दिन, और नाम संस्कार के दिन पूजा होने के बाद मिट्टी का गणेश का मूर्ति बनाया गया था, जो कि किसी नॉर्मल मिट्टी के मूर्ति जैसा दिखता था। बस फर्क उसमें यह था कि उसमें एक धागा बंधा हुआ था। अब प्रभा जो है वो जब बर्तन मांजने गई तो उसे यह समझ में नहीं आया कि यह गणेश की मूर्ति है या फिर कोई आम मिट्टी का ढेला। उसने यही समझ लिया कि यह आम मिट्टी का ढेला है और उसने उससे जो है बर्तन मांज लिया। तो जब घर में सभी को यह मालूम चला तो उसी में जो है इतना बड़ा बवेला मचा। अम्मा जो है इसी बात को लेकर इतना दुखी हो रही थी और गुस्सा भी रही थी। और जब प्रभा अपना पक्ष रखने के लिए बोलने लगी तो वह और भी गुस्साने लगी। वह कहती है कि हाँ, मिट्टी का ढेला ही तो है और तू हमसे जबान लड़ा रही है, यही तो सीख दिया है तेरे माँ बाप ने। एक तो गलती करो और ऊपर से यह कैंची जैसी जबान, अगर मेरी बेटी होती तो अब तक तो मैं जबान खींचकर जिंदा गाड़ देती। और अम्मा की तेजी जो है वो और बढ़ती चली गई। लेकिन अभी तक समर को मालूम नहीं था कि आखिरकार हुआ क्या है। मेरी समझ में मामला कुछ आया कुछ नहीं, फिर भी मुन्नी से तेज स्वर में पूछा, मुन्नी क्या बात है? मेरे चढ़े तेवर देखकर मुन्नी ने कोई जवाब नहीं दिया। कुंवर ने बताया, सुबह पंडित जी ने गणेश जी की पूजा की थी ना, भाभी ने उनसे झूठे बर्तन मांज लिए। साथ ही भाभी का रोना और भी बढ़ गया। बात उन्हें नए सिरे से याद आ गई। तो अब कुंवर जो है वह सारी बात समर को बताता है कि भाभी ने जो है मिट्टी के गणेश जी से जो है वह बर्तन मांज लिए हैं और इसी पर जो है भाभी और रोने लग जाती है और समर का कलेजा धक रह जाता है। अम्मा की सिसकियां अभी सुनाई दे रही थी। भाभी कह रही थी, कुछ हो गया तो इसका क्या जाएगा, वह तो अपने आप हाथ झाड़ कर अलग हो जाएगी। हे भगवान, तू देखने वाला है, सबको समझाना। दुनिया कुढ़ कुढ़ कर मरी जाती है, हाय राम। तो जब भाभी को उसने ऐसे बोलते हुए देखा तो समर ने जो है अपनी सांसी खींची, जोर से दांत भींचे और मैं धनधनाता हुआ सीधा एकदम उसके सामने जा पहुंचा। अपलक निगाहों से घूरता रहा जैसे बिल्ली चूहे की झपट रही हो। दाहिना हाथ ढीला किया, एक बार तोला और फिर तड़ाक, सारी शक्ति से भरे तमाचे की पांचों उंगलियां प्रभा के बाएं गले पर उभर आई। वह एक ओर झोंका खाकर गिरते गिरते संभली और यूं ही धम से बैठ गई। मैंने कहा, हरामजादे, यहाँ रहना है तो ठीक से रहो, नहीं तो जहाँ जगह दिखे अभी चली जाओ, बड़ी नास्तिक की बच्ची बनी है। तो समर जो है वो बहुत ज़्यादा आवेश में आ जाता है और उसी आवेश में आकर वो बिना कुछ सोचे समझे जाकर प्रभा को एक थप्पड़ मार देता है और यह भी कहता है कि तुझे अगर यहाँ पर रहना है तो ठीक से रह, नहीं तो कहीं और चला जा, बहुत नास्तिक की बच्ची बनी चलती है। और मैं फुटबॉल का गोल पर आने वाली खिलाड़ियों के अंदाज से गर्दन टेढ़ी करके उसे घूरता घूरता ही फिर अपनी जगह पर आकर खड़ा हो आया। सब एकदम स्तब्ध रह गए। अम्मा का सारा क्रोध और आंसू एक साथ ही उड़ गए। भाभी चुप हो गई। लेकिन चांटा मारते ही एक ऐसी आत्मघाती ग्लानि का प्रचंड झटका मुझे अपने भीतर लगा कि मैं वहां खड़ा नहीं रह सका, उल्टे पांव वहां से लौट आया। चांटा मारने के बाद मुझे नहीं पता किसने क्या कहा, वह रोई या नहीं, वहीं पड़ी रही या किसी ने उठाकर भीतर डाल दिया। हाँ, इतनी याद है कि चांटा सारी शक्ति से और भरपूर पड़ा था और मेरी पांचों उंगलियां झनझना उठी थी। तो अब जब समर ने थप्पड़ मार दिया तो उस तो उसे उसी समय एक आत्मग्लानि भी अंदर में महसूस हुई, क्योंकि हम जानते हैं कि समर कितना अच्छा आदमी है, उसने बिना सोचे समझे ही थप्पड़ मार दिया था। तो इसीलिए उसे एक आत्मग्लानि भी महसूस हो रही थी कि आखिरकार उसने यह क्या कर दिया और बाकियों ने क्या किया और उसके जाने के बाद वहाँ पर क्या हुआ, क्या दूसरों ने प्रभा को वैसे ही छोड़ दिया या फिर उसे संभाला, दूसरों ने क्या कहा, इस सब के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया समर ने। कोठरी के दहलीज पार करते ही जैसे मेरे भीतर कोई लगातार रटने लगा, यह मैंने क्या किया, यह मैंने क्या किया, मुझे क्या हो गया था। जिंदगी में पहली बार एक स्त्री पर हाथ उठाया था और लग रहा था जैसे मेरा हाथ निस्पंद होकर गला जा रहा हो। भाभी पर हाथ उठाने को लेकर भाई साहब की कितनी कटु आलोचना मैंने समय समय पर की थी, सब जैसे एक एक करके मेरे दिमाग में आने लगे। मैं किस आवेश में अंधा हो गया था। सात आठ महीने से पहली बार बोला और वह भी गाली से, पहली बार बात की और वह भी तमाचे से। मैं बड़ी देर तक तो समझ ही नहीं पाया कि यह हो क्या गया आखिर। तो समर जब अंदर आता है तो, तो उसे अपने अंदर एक अलग चीज़ महसूस होती है, कोई उसके अंदर में रट लगाए चले जा रहा है कि यह तूने क्या किया, ये तूने क्यों किया, तूने पहली बार किसी औरत के ऊपर में हाथ उठाया, ये तूने क्यों किया। और समर जो कि अपने भाई से बहुत गुस्सा रहता था कि वो अपनी पत्नी को क्यों मारता है, आज उसी समर ने अपनी ही पत्नी पर हाथ उठा दिया। यह समर ने क्या कर दिया। तब सहसा किसी ने जहर बुझी घृणा से भीतर कहा, नीच कायर कमीने, यही तेरा आदर्शवाद है, यही तेरे महान बनने के सपने हैं। इंटर में पढ़ता है और दुनिया भर के विचार बघारता है और बिना अधिक सोचे न जाने कब की संचित रुलाई ऐसे जोर से फूट पड़ने को मचलने लगी कि मैं अब बेबस हो गया। वह क्या आंधी थी जिसमें मैं बह गया था। और फिर बेबस फफक फफक कर रो पड़ा। चाहता था रोते रोते गलकर मेरा सारा अस्तित्व आंसुओं में ही बह जाए। ऐसी ग्लानि अपने भीतर महसूस हो रही थी कि अपने दोनों गालों पर जोर से अंधाधुंध तमाचे ही तमाचे मारूं कि उंगलियां ही उंगलियां उछल जाए। फिर समर को बहुत खराब लगता है कि उसने बिना सोचे समझे इतना बड़ा कुछ कर दिया, उसने बिना सोचे समझे अपनी पत्नी पर हाथ उठा दिया, यह भी नहीं जाना कि उसका पक्ष क्या था। समर को इस बात पर बहुत ज़्यादा गुस्सा भी खुद पर आता है और वह चाहता था कि वह खूब रोए, इतना रोए कि उसका अस्तित्व ही मिट जाए। और समर जो है वह कोठरी के कोने में बैठकर रोने लग जाता है और वह यह चाहता है कि वह अपने आप को भी उतना ही ज़ोर ज़ोर से और उतना ही थप्पड़ मारे कि जैसा हाथ प्रभा के गले पर उभर आया है वैसा ही हाथ उसके गले पर भी उभर आए।
सो गाइज, हमारी ये आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। एंड इस वीडियो को ख़त्म करने के साथ साथ मैं आपको बस एक ही एडवाइस देना चाहता हूँ कि आप प्लीज़ इस वीडियो पे पूरे डिपेंडेंट ना हो जाएं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जिस भी बुक को फॉलो करते हैं आप एक बार उस बुक को जाके पढ़िए, एकदम से इस वीडियो पे डिपेंडेंट मत हो जाइए। एंड अगर ये वीडियो को आप एग्जाम के समय में देख रहे हैं then I request you not to take this video as the only source जिससे कि आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएँ। आप प्लीज़ जाके अपने कोई भी टेक्स्ट बुक हो उसे अच्छे से पढ़िए।
तो गाइस आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। और अगर आप ऐसे वीडियोस और भी फ्यूचर में देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। और अगर आपके कुछ भी डाउट्स, क्वेरीज या फिर क्वेश्चंस हैं उनको कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिए। एंड अगर आपके कुछ ऐसे दोस्त हैं जो कि इससे कुछ हेल्प पा सकते हैं तो इन ये वीडियो आप उनको भी प्लीज जरूर शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए do take very good care of yourselves and bye bye and जय हिंद।